दोस्तों आपने तो महुआ का नाम जरूर ही सुना होगा या अपने जरूर देखा होगा क्योंकि पहले के जबाने के लोग इसी महुआ को खा कर सव बरसों तक जीते थे और उनका सरीर भी हठा कठा याने मजबूत रहता था लेकिन आजकल के लोग कितना भी कुछ खाने के बावजूद भी उतने दिनों तक नहीं जी पाते हैं और ना उतने एश्ट्रंग रह पाते हैं याने मजबूत रह पाते हैं क्योंकि आजकल देखते ही हैं कि हम सभी मार्केट से तरह तरह के फ्रोटीन पाउडर या कई तरह की दवाईयां को ले कर यूज करते हैं कि इससे भी हमारा सरीर यश्ट्रांग यानि मजबूत रह सके लेकिन इन सभी मार्केट की दवाईयां खाने के बावजूद भी हम सभी के सरीर में पहले के लोगों के जैसा ताकत देखने को नहीं मिलता है क्योंकि हम सभी नेचरल चीजों का पर्योग नहीं करते हैं लेकिन दोस्तो आज मैं जो उपाय बतावूंगा वो प्योर घरेलू अपने आप पर अजमाया हुआ है और इसका साइड इफेक्ट भी आपके सरीर पर बिल्कुल नहीं पढ़ने वाला है तो दोस्तो वीडियो को लाज तक जरूर देखिएगा क्योंकि यह अनुष्का आपके लिए बहुत ही काम का होने वाला है तो दोस्तो सबसे पहले आपको जो चील लेनी है ओ है एक गिलास दूद दोस्तो आप दूद गाय भायस बकरी इन तीनों में से किसी का भी ले सकते हैं क्योंकि आपको पता भी होगा कि दूद में प्रोटीन, कैलसियम, राइबोफलोबिन, बिटामिन A, बिटामिन D, बिटामिन E, बिटामिन K, सहित फासफोरस, मैगनीसियम, आयोडीन, खनीज, वसावा, उर्जा काफी मात्रा में मिलता है अब आपको जो ची लेनी है ओ है कच्चा महुआ दोस्तों अगर महुआ आप नहीं देखे हैं तो ध्यान पूर्बक देख लेजिए पहचान लेजिए जान लेजिए यहीं है महुआ क्योंकि महुआ में अधिक मात्रा में कार्बो हाइडरेट, प्रोटीन, फैट, कैल्सियम, फासफोरस, आयरन, कैरोटीन, बिटामिन सी पाया जाता है जो कि हमारे लिए काफी फाइदे मंद है तो आपको इस महुआ को ऐसे हाथों से दबा कर इसका रश निकाल लेना है जैसा कि मैं इस महुआ से रश निकाल रहा हूँ, वैसे आपको भी निकाल लेना है और इस महुआ के रश को दूद में मिला लेनी है अब इसे अच्छी तरह से चम्मश की सहायता से आपको चला लेनी है यानि मिक्स कर लेनी है जब दूद में महुआ का रस पूरी तरह से मिल जाये तो आपको क्या करनी है इसे धीरे धीरे करके पूरी गिलास भरी दूद को पी लेनी है दोस्तों अगर आप यह उपाय मात्र हफते दिनों तक लगतार करते हैं तो आपका सरीर बिल्कुल हठा कठा बजर जैसे होते नजर आएगा और आपके सरीर से कमजोरी का नामों निशान बिल्कुल मिट जाएगा तो दोस्तों यह जनकारी आपको कैसी लगी अगर अच्छी लगी हो तो अभी चैनल को सस्क्राइब कीजिए और बगल में दिखरे घंटी को दबा दीजिए ताकि मैं जो भी वीडियो अपलोड करूं उसका नोटफिकेशन डारेक्ट आपके पास मिलती रहे तो फिर मिलते हैं नेक्ट वीडियो में एक नए जनकारी के साथ तब तर के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद